हेलो स्टूडेंट, आज का मेरा टॉपिक है central dogma of molecular biology. देखिए, सेंट्रल डोगमा है क्या? It is the flow of information from DNA to messenger RNA. सूचना का प्रवाह है डीएनए से मैसेंजर आरएनए की ओर, और and then decoding the information present in messenger RNA in the formation of polypeptide chain और प्रोटीन। और प्रोटीन के निर्माण के लिए मैसेंजर आरएनए में जो उपस्थित कोड थे उसको डिकोड करता है। ये जो फ्लो होता है उसे हम बोलते हैं सेंट्रल डोगमा। ठीक है, लेकिन आपको ये चीज़ समझना होगा कि ये इंफॉर्मेशन है क्या। देखिए, हम अक्सर लिखे रहते हैं कि जो डीएनए होता है, डीएनए, डीएनए के पास होता है इंफॉर्मेशन, सूचनाएँ होती हैं, है ना, जो हमें, हम पूरे, अ, ऑर्गेनिज्म को रेगुलेट कर सकता है, ऐसी सूचनाएँ हैं। तो ये सूचना है क्या, ऐसा कौन सा इंफॉर्मेशन है जो हमें पेरेंट से हम में आया और हमसे हमारे आने वाले ऑफस्प्रिंग में जाने वाली है। पहले आप यही चीज़ को समझिए कि डीएनए के पास ऐसा क्या चीज़ का इंफॉर्मेशन है। तो चलिए इसका एक साधारण सा सॉल्यूशन अपन ऐसे निकालते हैं कि आपके शरीर में ऐसा क्या चीज़ें हैं जो सबसे ज़्यादा फंक्शनल, मतलब ऐसा कौन सा बायो, बायोमोलिक्यूल्स है जो सबसे ज़्यादा फंक्शनिंग है, जो सबसे ज़्यादा कार्यरत है, काम कर रहे हैं। देखिए, आपके सेल के अंदर अगर आप देखेंगे बायोमोलिक्यूल्स में तो आपको कार्बोहाइड्रेट मिल जाएंगे, प्रोटीन मिल जाएंगे, डीएनए मिलेंगे, ठीक है, लिपिड मिलेंगे। अगर हम बहुत बायोमोलिक्यूल्स के फॉर्म में जाएंगे तो, क्योंकि, क्योंकि जो सूचनाएं जो हैं, इंफॉर्मेशन जो हैं, वो तो बहुत ही छोटे रूप में हो सकते हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि हमें जो रंग है, कलर है, वो हमारे माता-पिता से आया है, वो जीन है ना। आप लोग जेनेटिक्स में पढ़ते भी हो, पॉलीजेनिक में, ए बी सी जीन करके। तो जीन से इंफॉर्मेशन क्या चीज़ का आया था? तो भाई आपका कलर कोड डिफाइन कर रहा है, पिगमेंट्स कर रहा है, तो वो पिगमेंट्स में ऐसा क्या चीज़ था? तो उस पिगमेंट्स में प्रोटीन था। यानी कि आपके फंक्शनल पा-, फंक्शनल पार्ट की हम बात करेंगे, कार्य करने वाला कोई मॉलिक्यूल्स है सेल के अंदर, तो वो प्रोटीन ही है सबसे ज़्यादा। जैसे आप बोलते हैं हम पैर से चल रहे हैं, हाथ, ठीक है, तो पैर से चल रहे हैं तो पैर में से क्या था? तो मसल्स थे, ठीक है, बोन और मसल्स है ना। अगर आप यूनिट में जाओगे एकदम अंदर की ओर, तो मसल्स में आप स्केलेटल मसल्स पढ़ते हो जो आपको मूवमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। तो उस मसल्स में था, था क्या अंदर में, तो आप वहाँ पे पढ़ते हो एक्टिन मायोसिन प्रोटीन पढ़ते हो फिलामेंट के अंदर। तो क्या थे वो एक्टिन और मायोसिन क्या थे? प्रोटीन थे। तो प्रोटीन वहाँ पे मूवमेंट के लिए भी काम कर रहा है। आप बोलते हैं पाचन हो रहा है हमारे शरीर के अंदर, है ना, शुगर का लेवल बढ़ा, इंसुलिन चाहिए, तो पाचन के लिए जो डाइजेस्टिव एंजाइम थे वो एंजाइम क्या थे? प्रोटीन ही तो थे। इंसुलिन क्या है? पेप्टाइड, दो पेप्टाइड का चयन है, प्रोटीन ही है वो भी। तो कुल मिला के जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी कार्यरत है हमारे बॉडी में, वो सब कहीं ना कहीं मैक्सिमम प्रोटीन के ही हैं। तो वो इंफॉर्मेशन डीएनए के पास होता है जो हमें हमारे माता पिताओं से मिलता है। अब माता पिता से हमें इंफॉर्मेशन मिलता है, ठीक है, लेकिन सेल के अंदर इसका फ्लो कैसे होता है? तो सेंट्रल डोगमा ने बताया था कि जो डीएनए है, है ना, डीएनए के फॉर्म में है अभी न्यूक्लियस के अंदर हमारे, है ना, लेकिन अब ये जो इंफॉर्मेशन रखा है ये वास्तव में कोड के फॉर्म में रखा हुआ है, ठीक, कोड के फॉर्म में रखा है। सबसे पहले होता है इसका ट्रांसक्रिप्शन और बना देता है आरएनए। तो ये पहले डीएनए था, डीएनए से फिर आरएनए बना, ठीक। अब आरएनए भी कौन सा आरएनए? मैसेंजर आरएनए की बात करूंगा। टीआरएनए अमीनो एसिड लेके आता है, मैसेंजर आरएनए के पास कोड होता है। अब इस मैसेंजर आरएनए से राइबोसोम अटैच होता है और बनाता है प्रोटीन, ठीक है। तो यहाँ पे बना प्रोटीन। तो डीएनए क्या डायरेक्ट प्रोटीन बनाया? नहीं, डीएनए के पास कोड था और इस कोड को डिकोड किया राइबोसोम ने और वहाँ पे प्रोटीन बनाया। तो इन्फॉर्मेशन का जो फ्लो था वो डीएनए से मैसेंजर आरएनए, फिर मैसेंजर आरएनए से प्रोटीन के फॉर्म में हो रहा है, ठीक है। तो ये फ्लो था, इसी को हम सेंट्रल डोगमा में पढ़ते हैं। अब जरा जरा थ्योरी में देख लेते हैं कैसा क्या क्या दिया हुआ है। देखिए, it is the flow of information from DNA to messenger RNA and then decoding, decoding, decoding the information present in messenger RNA in the formation of polypeptide. Polypeptide में प्रोटीन हो गया, ठीक है, पॉलीपेप्टाइड चैन और प्रोटीन। और इसके लिए सामान्य हम इंफॉर्मेशन बनाए, जैसे डीएनए से मैसेंजर आरएनए का बनना, हम इसको लिख दें यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन लिखे हैं, ठीक है। हिंदी में ट्रांसक्रिप्शन को बोलते हैं अनुलेखन। फिर मैसेंजर आरएनए से क्या बना? मैसेंजर आरएनए से आपने बनाया प्रोटीन। प्रोसेस का नाम क्या था? ट्रांसलेशन। हिंदी में क्या बोलते हैं इसे? अनुलिपिकरण बोलते हैं। अब उसके बाद जो कॉन्सेप्ट था सेंट्रल डोगमा का, Molecular biology का, ये किसने प्रपोज किया था? तो ये क्रिक ने प्रपोज किया था, यानी कि क्रिक ने दिया था ये थ्योरी, ठीक है, 1958 में क्रिक, है ना। उसके बाद इन्होंने क्या कैसे बताया था इन्फॉर्मेशन के बारे में? इन्होंने बताया था it process unidirectional flow of information from DNA to RNA and then to protein. इन्होंने यूनिडायरेक्शनल बताया था। मैं इस जगह पे स्लाइड में बनाया नहीं हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है। एक और कॉन्सेप्ट था, उसका नाम था sir, circular flow of information. Circular flow of, उसमें क्या होता है कि मैं ऐसी बना दे रहा हूँ रफली यहाँ पे, बट इंपॉर्टेंट नहीं है ना।
लास्ट वाले स्लाइड बना देता हूँ। सर्कुलर फ्लो वाले में क्या था, सर्कुलर फ्लो, सर ये वाला जो आप देख रहे थे ना, यहाँ जो बनाया वो तो लीनियर था, है ना। सर्कुलर फ्लो वाले में था डीएनए से आरएनए बना, आरएनए से प्रोटीन बना, प्रोटीन से फिर आरएनए और आरएनए से फिर डीएनए। सर्कुलर फ्लो ये वाला कॉन्सेप्ट जो है ये उतना मान्य नहीं हुआ, है ना। और ये अप्रॉक्स वही 1960 के आसपास के टाइम का ही था, मतलब उस समय का था सर्कुलर वाला। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, इसलिए एनसीईआरटी भी इसके बारे में नहीं दिया गया है, है ना। 1968 का था, 1968 का था। और इसको कॉमनर करके एक वैज्ञानिक था, उसने इसको प्रपोज किया था थ्योरी को। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि प्रोटीन से आरएनए बनने का अभी तक हमको कोई प्रूफ मिला नहीं है, है ना। जबकि आरएनए से डीएनए बनने का प्रूफ है, एचआईवी के केस में होता है, है ना। तो ये प्रोटीन से जो आरएनए बनता है ना, वो वाला अपने पास अभी कोई एक्सपेरिमेंटली प्रूफ ऐसा नहीं मिला है, इसलिए हम सर्कुलर फ्लो को हम नहीं पढ़ते हैं। वापस स्लाइड में आ रहे हैं, हाँ। अब उसके बाद Temin, Temin and Baltimore in 1970, ठीक है, उन्होंने डबल स्ट्रैंड आरएनए, जो आप रॉस सार्कोमा वायरस सुने होंगे, आरएससी जिसे बोलते हैं, है ना, उसके जीनोम, उसके जीनोम कैसे था, डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। जब उनमें उनका इन्फेक्शन के बारे में अच्छा से स्टडी किया तो पाया कि उनमें आरएनए से डीएनए का फॉर्मेशन होता है। यानी कि जब किसी को मत-, जब ये R S, R S V virus जो है, यानी कि रॉस सार्कोमा वायरस जब इन्फेक्शन करता है तो इन्फेक्शन के बाद वो आरएनए से डीएनए बनाता है। तो यहाँ से एक नया रिवर्स सेंट्रल डोग्मा कॉन्सेप्ट आया था, ठीक है। और उसका हम फ्लो डायग्राम में ऐसे बनाते हैं कि अगर मैं बात करूँगा रॉस सार्कोमा वायरस की, तो डबल स्ट्रैंड आरएनए से पहले डीएनए बना, फिर डीएनए सिंगल स्ट्रैंड आरएनए, फिर सिंगल स्ट्रैंड आरएनए जो कि मैसेंजर आरएनए होगा उससे प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा। ऐसी इंफॉर्मेशन गया, डबल स्ट्रैंड आरएनए से डीएनए बना, फिर डीएनए से सिंगल स्ट्रैंड आरएनए।
तो ओवरऑल हम सेंट्रल डोगमा में जो प्रूफ था उसके बेस पर हम ओवरऑल सेंट्रल डोगमा को ये जो लास्ट में हम बनाए हैं इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि और भी चीज़ें पता है, है ना, जैसे डीएनए अपना खुद का कॉपी बनाता है तो हम उसे डीएनए रेप्लिकेशन कहें, लेकिन जैसे डीएनए ही बन रहा है, इसमें इंफॉर्मेशन का कॉपी हुआ है, यहाँ पे इंफॉर्मेशन कॉपी हुआ है, है ना। अच्छा, पहुंचा किस फॉर्म में, तो ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू आरएनए बना, फिर आरएनए से प्रोटीन बना ट्रांसलेशन के थ्रू। बट रिट्रोवायरस या एचआईवी के केस में आपको आरएनए से डीएनए भी बनता हुआ मिलता है, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, है ना, उस मैकेनिज्म को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। तो सेंट्रल डोगमा प्रोसेस में इतना ही था कि इन्फॉर्मेशन के फ्लो को बताया गया कि डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन बनता है। और यदि मैं एचआईवी वायरस या आरएसवी वायरस के बारे में बात करूंगा तो उस कंडीशन में आरएनए से डीएनए भी बनता है, रिवर्स होता है, तो वहाँ पे रिवर्स वर्ड यूज़ हुआ रहता है, reverse flow of information word use होता है। ठीक है, तो बहुत आसान सा टॉपिक था। Thank you.